अरे चाहवी के घए मेरी यह बाइक आपकी है इसको क्या ही पता चलेगा इसके बेटे की बाइक है अरे चुराले हम ना इसको बेचकर बहुत सारे पैसे कमा लेंगे वहाँ वहाँ जड़ी से और इसे क्या पैजनी है निकलते हैं अरे बाई चाबी घिल गें कोई ढूंद भाई याप मेरी अरे चाबी कहा है अंगल यही होगी ढूना आज पर अरे आर थूर फैसे लोगी थी इस परेशते लोगी है रही कह रहे है याद, पूद मैंगी बे आगे ये तो वही पुटा है कौन है भाई? कोई आया है क्या? नमस्त अंकल जी, प्रेंस के दोस्त है हम प्रेंस तो घर पे नहीं बेटा आज सवेरी एक लड़की मेरे बेटे की मोटरसाइगी लेके भाग नहीं तो उसकी थाने रिपोर्ट लिखवाने गया है लेकिन तुम्हारी हवाज उस लड़की से मिलती जूलती है बेटा अरे नहीं, मेरी हवाज तो ऐसी है गलब बैट गया था आज और आप क्या बोल रही है? मुझे चोर से कंपैर करें आप क्या लगता है, मैं चोर हूँ? मैं तो प्रिंच से मिलने आई थी पर ठीक है, अगर आप इतनी बेज़ती कर रहे है तो जा रहे हम यहां से अंटे ता रुखना आप तो तो त्यरा आवाज मिल रही है बस तुने साहत देखा नहीं अंकल अंदी है मैंने कुछ दिखाई नहीं दे रहा ये तो अच्छी बात है ना क्यों हमें पैचान नहीं पाएगे अरे तू क्यों गप्रा रही है पर बैठते हैं ना नाम से आपके इस काम के लिए पर इन से मिलने आ है वो काम तो करते चल रहे अब ऐसे भी उड़ा कौन सा में पैचान पा रहा है ठीक है अंकल हम यहीं बैठे हैं प्रिंस का इंतिजार करते हैं रामो हासाद अरे भाई इनको पानी पिला दो ठीक है साथ अब यार मेरे को तो बहुत चिंता हो रही है बाइक नीचे ही खड़ी है और अगर प्रिंस आएगा और उसने गलती सब बाइक देख ली फिर उसे तो पता चल जाएगा कि उसकी चोरी हुई भी बाइक हमारे पास है अब क्या कर यार मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा यारी तो मैंने सोचा ही नहीं नीचे तो उसको बाइक दिख जेगी साफ खड़ी हुई और अगर बाइक दिख गई और हम घर में दिखे तो पक्का उसे यही लगेगा कि हमें ही चुराई है हमें कुछ तो करना पड़ेगा एक काम करते है ना जो काम कर रहा है किसी और दिन कर लेते अब ही निकलते हैं यहां से बाइक छुपा लेते हैं फिर देखते हैं क्या करना अब यार कैसी बात कर रहे है तू जाने की उसने मेरे से साथ हिजार रपे उधार ले रखे हैं आज भी वो टैम मिला साथ हिजार रपे ले लेगा अगर आज पैसे नहीं ले न तो फिर नहीं मिलने वाले मेरे पैसे वापस दो आरेगा बीबी यहां लाकों की बाइक की बात हो रही है और तुमें साथ हिजार की पड़ी है अरे बाबा अगर यह बाइक चली गए न तो इस साथ हिजार का क्या करोगी अरे रुको बेटा तुम लोग जा रहा हो क्या प्रिंस आता ही होगा रिपोर्ट लिखवा क्या अरे वह बहुत लेत हो रहा था न तो आमने सुचा कभी और में लेंगे प्रिंसे अभी चले जाते हैं अरे भीक भाएक चोरी हो गए थी न तो थाने रिपोटलिख flies curries आरा हो को कर अच्छा बाइक चोरी हो गए इसकी बैसे एंकल जी उसने कुछ दिन पहले तो लिए थी पारीक OR बैठो भाइक चोरी हो ग word अरे बैठो बैठो तुम इसका दोस्तो अब देखो ओ आ भीक होगा अधिने अंकल चलते हैं, वेखाया लेक है कहो जारे है आप लोग? अधिने तुम आगया? अधिने नहीं क्या हुआ, बाइक चॉरी होगी मेरी बहुत बुरा लगा यार सुनकर इतनी मेहंगी बाइक थी अंकल ने बताया और तुमने कितने मन से लिये होगी और वो ऐसे चोरी होगी पतानी, लोग ऐसा क्यों करते हैं चोरी करके उन लोगों को मिलता क्या है हैर इतनी मेहनत करके पैसे कमाई थे बच्पन से सपना थो बाइक लेने का अब नया बिजनेस चालू किया था बच्पन से कुछ पैसे आये थे और कुछ पैसे पुने इतने उधार दिये थे इसने ले ली थी बाइक अब क्या करता है चालो कोई बात नहीं पुलीस में कंप्रेंड कर दिया है क्या रहे हैं जो भी चोर होगा पकड़ा ही जाएगा कहां जाएगा भाकर कोई बात नहीं प्रिंस तुम जिंता मत करो नहीं बाइक ले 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 ला अब चोरी हो गई तो हो गई सिंदगी थोड़ी खतम हो जाएगी तुम अपने शौक तो पूरे करने चाहिए न नहीं बाइक ले लो वो तो शायद मिलने से रही क्योंकि एक बाइक ज़ोली हो जाती है तो यह चोर ना बहुत चाहते होते है बाइक के अलग-अलग हिसे करके न कब कहां काहाँ आइसा पहुचा आदेते है किसी को बता नी चलता अंकिता यह भीक जोरी हो गई यार मेरी मिल जाएगी अब पुलीस वाले उने दिलासा दिया है कि मिल जाएगी कुछ दिनों की बात है बस चोर अगर चोरी करके भागा तो पकड़ा ही जाएगा ना कहां चक भाग लेगा अरे नहीं हम जा रहे थे लेट हो रहा था काफी अरे कहां जा रहे हो बैटो बैटो इसके 60,000 मैं लाता हूं मैंने रखे हुए है हाँ मेरे 60,000 जाता है थोड़ी देर मेरे पैसे तो मिल जाएगे 60,000 और वैसे भी लाकों की बाइक भी तो मिल रही है ना अरे सुना वो पुनीच के 60,000 उपर उधार लिये थे ना बाइक तो है नहीं पर कोई बात नहीं इसके 60,000 उपर मैंने रखे हुए है मैं ले आता हूं और बात भी बेट कर देते हैं हाँ बाई हम बैटके बेट कर रहे इतने तू पैसे लिए मेरे यह साड़ेजार उपर रख ले यार पकट और हाँ बता रहा थे यार बाइक का अगर तुम दोनों को भी कहीं पता चले तो बता ना पता कितना मेहनत से लिए थी यार मैंने भाइक थे पैसे तक भी चुकानी पाया था यह पैसे उसकी किस्त के लिए रखे थे अरे कोई बा यह पैसे उसकी किस्तों के लिए रखे थे सुचे था कि इस महीने की किस्त भर दूंगा लेकिन क्या करता अब बाई की निया तो पैसे का क्या करमा रख ले तो पापा के उप्रेशन में पैसे लगा देता हो कोई बात नहीं पापा भी जल्दी ठीक हो जाएंगे और पुनी मैं जितना जानता हूं कि तेरे पापा डॉक्टर है ना थोड़ा से देख ले ना उनकी कहीं जान पैचान में कोई अच्छा आई अस्पिटल हो तो पापा का हो जाएगा बता दे ना हाँ कोई नहीं मैं करता हूं पापा से बात इस बार में ठीक है भाई और हाँ अंकिता तुमसे बात करनी थी मुझसे बात करनी है? बोलो ना अंकीता देखो अब बाइक गई चलो कोई नी जाने दो अब उसका दुख अब तक मनाऊंगा अच्छा सुनो मुझे तुम बहुत पसंद हो तुम्हे भी शायद मैं पसंद हो ना बोलो न अंकीता अब आप भी कहा रहे थे कि मेरी शादी की उमर हो गई है तो मैंने सचा कि अब आपको बता दूँ अच्छा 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 अज यह वही लड़की है अरे बेटा तुने पहले क्यों नहीं बताया मुझे यह बात है? हाँ आपका उपरेशन हो जाएगा जल्दी आंखों का फिर आप भी अपनी वहू को देख सकोगे बहुत अच्छी है और दिल की बहुत साफ है इसे कोई फरक नहीं पड़ता कि मेरे हालात कैसे हैं कैसे नहीं यह मुझे बहुत प्यार करती है और हाँ मैंने जब बाइक लिए थी ना सबसे आदा यह खुश्ती मेरे लिए कि इतनी महंगी बाइक लिए है और जब अब ऑपरेशन की बात करी है थब भी सबसे आदा खुशी इसके चहरे पे थी कि पापा को ऑपरेशन हो जाएगा और पापा सब कुश देख पाएंगे अरे बेटा बहु की आवाज कितनी मीठी है ना मेरी तो किसमत ही खराब है मैं देखी नहीं पास था अब तु बस जल्दी से मेरे आपरेशन करवा दे और मैं ठीक हो जाओं और तु इस बहु से शादी कर ले फिर मैं अपने पोता पोतियों के साथ में खुब खेलूंगा हाँ आपके ठीक होने से पहले मैं शादी नहीं करूंगा शादी उसके बाद ही करूंगा और बाई गई है तो कोई बात नहीं दोबारा आज जाएगी उसमें कॉनसी बड़ी बात है मैं मैंनत करूंगा और पैसे कमाऊंगा यहां से निकलने का सोच पुनीद यह तो पता नहीं कैसी कैसी बाते कर रहा है मुझसे हाँ ता तो पहले इसे कर ले ना फसन कर ले पहले इसे साथी उसको बात सोचू ही यहां से जाने का यार ऐसी थोड़ी कह रही हूँ, मैं तो बस बहुत टालने के लिए कह रही थी, तक ये पीछे ना पड़ जाए, अब हमें बाहर जाना है, कुछ ना कुछ रास्ता सोचो ना, सबसे पहले तो हमें यहां से निकलना है, शादी वादी कही भाड में, इसे तो मैं अपना मून न दिखाऊं कभी, तुम इसे शादी की बात कर रहे हो, अब बेटी एक बात बताओ, तुमें, तुमें कैसा लगता है मेरा प्रिंस बेटा, जी अंकल जी, मुझे तो प्रिंस पहले से ही पसंद है, इतने महंदार, इतने महनिती, मुझे तो बहुत पहले से पसंद है, और लाखो में एक है, बहुत अच्छा है मेरा बेटा, देखो, अब मेरा अपरेशन भी करवाएगा, मैं ठीक हो जाओंगा, है ना, मेरा बहुत कहाल लगता है, बड़ा बड़ा गुनी है मेरा बेटा, तुमें भी बहुत अच्छी तरह से रखेगा ये, तुम दोनों को महन च पूरता है, ये हो गया, ऐसे नहीं नहीं शट लेते तो चार पांसो तका जाती है ना, तो ये सेकेंड हैंड मैं मतलब ऐसे रेडी बगरा लगाऊंगा, उससे सो देट सो रुपया तो आई जाएगा, मतलब एक एक कपड़े का, तो इसे साब से देखो, मैं पुराने कपड होंगे तो बता देना, एक बात बताओ, तुमको मेरे पीच्टे के विजनेस कैसा लगा, है, मतलब अंकल जी, ठीक ही है पर अजीब नहीं लगेगा, अंकिता क्या अजीब है इसमें, देखो, कोई भी दंदा छोटा नहीं होता, पापा ने तो ये ही साइखाया है, अगर त इसका अच्छा रेट मिल जाएगा, सो एक सो बीस रुपे तक तो एक शेट चले जाएगी, ऐसे बहुत सारे कपड़े हैं, अगर इसमें से तुमें चाहिए तो बोलो न अपनी, तुमें चाहिए इसमें से कुछ, अपै नहीं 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 भाई, मेरे को नहीं छी है ऐसे पहनता भी नहीं हूँ, और वैसे तेरे को क्या जूत पढ़ गई, ये सब काम करने की, जो लोगों के कपड़े उठा उठा कर सो सो रुपे में बेग रहा हैं, अपै तेरे तो खुद पे इतनी महेंगी भाईक थी, और मैं ऐसे कपड़ों का ना, घर में पोच्छा भी नही तो क्या हो गया, पहले महेंगी भाईक चलाता था तो, अभी यार हालात के हसाब से काम करना चाहिए, और ये बिजनस आगे जाके बड़ा भी तो हो सकता है, आज ये बेच रहा हूँ, आगे चलके अपनी खुद की दुकान भी होगी, धीरे धीरे सब सेटल हो जाएगा, त तेरे साड़ हज़ार पर उदार क्यों मानता अगर इतना पैसा होता मेरे पास तो, तुभी समझा करना, अंकीता वह चड़ा तुम ये बताओ कि, कैसा लगा तुम है मेरा बिजनस से, तुम गंदी से कपड़े बेचोगे तो, गली-गली जाकर अब क्या रेडी वाले चलो पुनी, हम क्यों बैठे हैं, अंकीता, कम से कम स्नॉकर को ही देखो, तुम से तो अच्छा है, कम से कम उधारी पर नहीं चल रहा है, अब तुम ही कम आ रहा है और ऐसे घट्या आईडिया निला रहा है, तुम से शादी करने से अच्छा ना, मैं कुवारी रहूं, और और फॉद सोचो न हाले वाले टाइन पर अगर हम दोना का बच्चा हुआ तो क्या सोचेगा अम्मी पापा ने इतना भी नी कमाया कि मुझे ढंक से रख सके पापा एक दो कोड़ी का बिसनस करते हैं और ये जिसे तुम बिसनस कह रहे हो ना गली-गली लोग घूंगते हैं ऐसे कपड़े लेकर बेचने के लिए अंके तब तक तुमने तो कहा था कि तुम्हारे पापा को सब्जी बेचते हैं ये दो कॉड़ी का काम ना हर इंसान कर रहा है तुम कोई नए नहीं हो समझे अरे हाँ एक काम करो तुम्हे इसके लिए कपड़े चाहिए होंगे ना मेरे ना बहुत पुराने कपड़े पड़े हैं वो भी ले लो वनना बाद में पता चलता इस दंदे से तो मेरे पैसे भी नहीं निकलते हैं क्याई मेरे पैसे भी मर जाते हैं वो अलग खैर अच्छा ही हुआ कि मेरे को मेरे पैसे मिल गए कोई बात नहीं भाई निया काम स्टार्ट कर रहा है और अगर कुछ मदद वगयरा की जूरत हो न तो बता न वैसे भी न हम हमेर में बहुत सारे कपड़े फैकते हैं कुछ कपड़े तेरे को दे दिया करेंगे तेरे तो काम आ जाएगे ना क्योंकि तू बिजिनेस स्टार्ट जो करने वाला कपड़ों का अरे वैसे भी कच्रे में फैकते हैं ना पुनीत वो कच्रा इसके काम आ जागा उसे कच्रे से दो थिंग पैसे कमा ले गए अब इसकी रोटी घर की उनी कच्रे के पैसी से तो चलेगी क्यों है ना प्रिंस चुप रहो तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे बेटों को इसा बोले की है वो चोरी तो नहीं कर रहा है ना बिजनेस कर रहा है पुराने कपड़ों का ही सही खबदार मेरे बेटों को ऐसा बोला तो और शादी नहीं करनी मत करो चले यहां से चले जाओ मेरा बीटा बहुत अच्छा है मैं ना हूँ लेकिन मैं उस देख सकता हूँ वो किसी को ऐसा नीचा नहीं दिखाता जैसे तुम लोग उसे को दिखा रहा हूँ तुम लोग दोस्त नहीं उसके दुश्मन लगते हो मुझे चले जा मेरे घर से निल जाओ मेरे बेटे को देखो वो पुराने कप्डू का बीजिस कर रहा है उसको मालूम है कि उसके बाप के अपरेशोन निला रुपह लगेंगे लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी वो मेरा अपरेशन करवाना चाहता है मैनत करना चाहता है तुम लोग उसको बुरा बला कह रहा हो, नहीं करनी जादी मत करो, जाओ, जाओ दभाओ दो यहासे, जाओ तुम्हे तो पहले फरक नहीं परता थान मेरे ऐहालात कैसे भी हो, तब शायद मेरे मास मैं की बाइग थी चन्धा चल रहा था इस वज़े से हां बोला था क्या तो मान की थी शादी के लिए अब क्या हो गया अंगीता अब क्यों ऐसे मुझे दिखा रही हो अरे कोई प्यार व्यार नी करती थी तुझसे तुने बाइक दिखाए थी अपनी इतनी महेंगी वाली मुझे लगा अमीर होगा पर अब देखा दू देखो कैसी हालत है और तुने क्या काता मेरा बाप अंदा है अज़े लेगा चलो कोई बात नी अंदा हो ना हो मुझे क्या फरक पड़ता है मुझे तो बस पैसों से फरक पड़ता है और वो तुमारे पास है और राज जब पता चला न कि घठी ऐसा बिज परेसे रखो, पकड़ो! इस्ते जन्सारे पैसे कहां से आए तुम्हार पास? अबापा किया था मिलकर पापा कोई अंदे करना मुझे पूंझाrist है तो पौपा के ने लगे कि देख वेटा तैर पास पैसा उन्ट कर सकती है लेकिन बेटा जिसके साथ जुन्द्गी भीता नहीं होती है उसे अच्छे से जान लेना बहुत ज़रूरी है परक्ना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आज उसने अगर दोलत देकर हां बोल दिया, आने वाले समय में अगर हमारे हालात अच्छे ने रहे, तो क्या वो हमारा साथ दे पाएगी, क्योंकि हमने एक एक चीज बनाने में बहुत टाइम लगाया था, इतने सालों साल लगे थे प्रापटी बनाने में, कोई पै किया अंदा बनने का, और तुम कुछ अजी भी निकली, ऐसा सोचा नहीं था कि इतनी घटिया सोच निकलेगी तुमारी, तुमारे पापा खुद सबजी बेशते हैं, उनके बारे में सोचा दिन रात महिनत करते हैं वो, खोन पैसे ना बहाते हैं, सिर्फ तुमें पढ़ान कि तुम जैसे को रखो, इसलिए प्लीस यहां से चले जाओ, और ज्यादा पैसे की भूख है तो एक काम करो, यह पैसा भी रख लो, पूर सॉरी, तुमें पैसा क्यों दो, यह तो महिनत का पैसा है ना, फोकेट में तो आया नहीं है, अब रहा, पुलीस को फोन मेंने कर दि आकती हो गये, बाइक मुझे दिग गई थी मेरी, गला जगा फास गया, तुम्हें लगाओगा कि यह बाइक किसी ओर की है, मेरी बाइक की देखने आ रहे थे ना, जैसे मैंने तुम्हें बताया था कि, मैंने बाइक ले लिया, तो तुम्हें बहुत खुशी होई थी, मेहनत करी यह लाग और प्या कमाने के लिए दिन रात मेहनत करी यह इतना प्रासा कमाने के लिए रात रात में अमेर नी हो गया था मैं खोई बात ने आप पुलीस ही संजाएगी तुम दोनों को दोस्ते यह रहें शेयर का बट्रन वीडियो के लिए से शेयर कर दो हमारी पेज को फॉलो कर दो फॉलो और शेयर कर वेड़ना बिल्कुल मज़ना प्लीज कर देना लव यॉल